हेलो दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है कि अमिताभ बच्चन इंडियन सिनेमा के लेजेंड हैं। अमिताभ बच्चन करीब 80 साल के हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो फिल्मों में किसी यंग एक्टर से कहीं ज़्यादा एक्टिव नज़र आते हैं। अमिताभ बच्चन का फिल्मी करियर बेहद शानदार रहा है। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में अमिताभ बच्चन ने फिल्म सात हिंदुस्तानी से डेब्यू किया था और धीरे-धीरे पिछले करीब 55 साल से वो फिल्मों में एक्टिव हैं। हालांकि इस बीच उन्होंने कई बुरे दौर का भी सामना किया है। अमिताभ बच्चन दीवार, जंजीर, शोले, डॉन, मुकद्दर का सिकंदर, नमक हलाल, बागवान जैसी ढेर सारी सुपरहिट फिल्मों का हिस्सा रहे हैं। अमिताभ बच्चन की पॉपुलैरिटी दिन प्रतिदिन बढ़ती गई और उसी के साथ उनके चाहने वालों की संख्या भी। इस बीच साल उन्नीस सौ बानवे में अमिताभ बच्चन ने एक फिल्म की थी जिसके प्रोड्यूसर थे मनोज देसाई। मनोज देसाई ने हाल ही में एक इंटरव्यू में बताया कि अमिताभ बच्चन की उस फिल्म को देखकर तत्कालीन अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद बहुत खुश हुआ था। अमिताभ बच्चन की ये फिल्म बेहद सफल हुई थी और उनके फैंस को भी खूब पसंद आई थी। दरअसल ये फिल्म थी khudagawah और इसमें अमिताभ बच्चन एक अफगान पठान की भूमिका में नजर आए थे और दाऊद को यही बात बहुत पसंद आई थी कि अमिताभ बच्चन एक फिल्म में पठान की भूमिका में दिखाई दे रहे थे। दाऊद ने फिल्म प्रोड्यूसर मनोज देसाई से इस बात को लेकर अपनी खुशी भी जाहिर की थी। अब ये तो थी दाऊद की पसंद। आपको अमिताभ बच्चन की कौन सी फिल्म पसंद आई थी comment कर हमें भी बताएं और यदि ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ-साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.